हेलो स्टूडिंट्स यह हमारा कन्कुलूडिंग पार्ट है फाइलम का इनो डर्मेटा का हमें करनी हैं जो सब फाइलम-ईलिथरोजोड़ोगा है उसकी एक क्लास बची वी है हमारी और दूसरा जो सब फाइलम है पल्मेटोगा यह दोनों चीजें हमें इसमें कम्प्लिट कर सब फैलम एलिट्रोजवा की जो लास्ट क्लास है वो है होलो थूर यदि यह इसमें जो होलो थूरियॉन है सका मतलब होता है वाटर पॉलिप और इडियो इसका मतलब होता है फॉब तो जब डाग्राम देखेंगे तो इसमें देखें उपर टेंटिकल्स हैं और उनके फर कु तुरॉइडी है इसलिए इसका नाम पड़ा है क्योंकि वाटर पॉलिप जैसे फॉर्म्स पानी में दिखाई देते हैं इनका शरीर लंबा बेलनाकार खीरे समान होता है इसलिए ये सी क्युकुम्बर्स भी कहलाते हैं खीरा जो होता है वह अंग्लिश मस्कुपन क्युकुम्बर बोलते हैं तो इनका शरीर इसलिए ऐसा दिखता है इसलिए ये सी क्युकुम्बर्स कहलाते हैं इनके सिर पर भुजाएं वह शूक नहीं पाये जाते हैं विठी खाचे बंद होते हैं मुक्स पर्शकों से गिरा रहेता है धे विठी पेशी वह चर्मिल होती है पेशी सिए वह चर्मिल होती है और श्वसन के लिए श्वसन व्रक्ष पाई जाते हैं रेस्परिटरी ट्रीस पाई जाती है उसे इनका रेस्परिशन होता है गुदा विशेष पकार की गुद पपिला से गिरा रहता है नाल पाज चुशक युक्थ होते हैं इनका larva auricularia कहलाता है इनमें madriporite, antrik या भाईया होता है समुदरी खीरे इस वरग में वर्गिकरत किया जाते हैं वरग हुलो थूर आइडया को 5 गड़ों में वर्गिकरत किया जा सकता है तो इसमें 5 orders पाई जाते हैं और यह जो animal है इसका diagram आप देख लिजेए इसमें अच्छा ये इसमें ये बैडिया है कि इसके जो सेक्स होता है इसेपरेट होता है अब इसका डाइग्राम देख लिए यह दे रखा है हुलो थूरिया और साधारा नाम है इसका सी क्यूकुम्बर बिल्कुल यह जैसे खीरे के अकार के इसका दिखाई दे रही हो बॉडी जो उपर का एंड है उसके माउथ प्रेजेंट होता है और माउथ के थोड़ा पीछे उपली और लॉपनिंग और गॉन डथेंट यह में सेसिती ट्न डखाईब दे रहाने यह यह जो ट्यूब फीट हैं फ Ты a प्रइस और सेंशरीन थे तो दो त्सेंटरी मएं तो त्दूब कि यह स сигसी स्कर्थें पशीस करने करने environment को देखने में किस प्रकार का है यह काम इनका होता है तो यह इस तरह से पॉलिप के आकार का जो जन्तु दिखाई दे रहा है वो होता है होलो थूरिया तो यह कंप्लीट हो गया हमारा हमें अल्यू थो बदो अब हम आते हैं जो नेक्स्ट सब फैलम है वह कलमेटो अब यह जो प्लमेटो वर्ड है इसका नाम होता है सोल अफ़ुट कर दो जो एनमल जो होते हैं इसमें पल्मेटोजोगा में वो फुट सोल की तरह दिखाई देते हैं इसलिए यह कहलाते हैं पल्मेटोजोगा जो माउथ और आम्ड होते हैं वो दोनों अपर सर्फिस के होते हैं है और ताये ट है कर अधी वेस सब्सक्राइब चेंड निए फिर पीड़ दिखाई लुक्रम धेसे पने वाट् सबस्क्राइब और यह अटायस्ट रहते हैं यह ट रहते हैं यह जोंड मतलब यह ये स्वाइन्टरी है ये अनिमल्स हिलते नहीं है एक ही जगय पर पाए जाता है महाँ फिक्स्ट होते हैं और इनकी जो aoर्ण होता है यह जो सब्फाइल्म है पालमैटरोज़ा ये इसमें केवल एक क्लास पाई जाती और ये है क्रिनोइडिया जो क्लास इसमें पाई जाती व और रिडॉस का मतलब होता है फॉम तो यह लिली जैसे फॉम मतलब लिली मतलब जो कमल होता है जो पानी का जो कमल होता है उस तरह का इनका स्ट्रक्चर दिखाई देता है फूल के अगार का इसलिए इनको बोलते हैं क्रेनोईड डिया यह जीवन के कुछ समय या जीवन परियन सते पर चिप के रहते हैं मुख व गुदा दोनों मुख सते पर पाए जाते हैं इनकी बुझाएं शाकित व पिछा कार होती हैं डाइग्राम में आप दे सकते हैं कि जो पांच बुझाएं हैं यह जो पांच बुझाएं हैं वो सेंट टोटल टैन बुजाएं इनमें होती है, मुक्सते पर पक्षमाभित विथी खाचे पाई जाती है, जो मुक्सते है उसके पर एम्रिलाकरल ग्रूवस पाई जाते हैं, प्रारंद नाल पादों में चूशकों का अभाव होता है, प्रारंधक, शूलों तथा वरंद पादों का मेड्रोपॉराइट, स्पाइन, पेडिसिलरी इसमें नहीं पाई जाता है, इनका सबका अभाव होता है, इनकी अहार नाल वी क्याकार की होती है, शरीर में केंद्री, डिस्क, प्याले नुमा, क्यालिक्स बनती है, इनमें विटिलेरिया या पेंटा, प्रिनॉडा, पाई जाते हैं, तो ड्वलप्मेंट यानि इन्डारेक्ट है, जो लार्वल फॉर्म होता है, वो होता है, विटिलेरिया या पेंटा, क्रिनॉडा, तो ये पूरा हो गया, ब्योरा, क्रिनॉडिया के अनिमल्स का, और इसका एक्जाम्पल है, एंटिडॉन, और डाइग्रा आप देख सकते हैं, सीधे हाथ की तरफ, इसमें ये सेंटर जो सेंटरल डिस्क है, जो पेंटा मरस है, इसके पांच साइड्स है, इसकी डिस्क की सेंटर की डिस्क की, और हर एक जो दो बजाएं जहाँ पर मिल रही हैं, उस एरिया में आम्स निकल रहे हैं, और जो सेंटरल लगे हुए हैं तो इस तरह से यह है एनमल एंटी डॉन और इसमें लेकिन इसके जो नीचे का सिरा होता है जहां पर यह इने अपर के सिर्या पर माउथ और इनस प्रेजेंट है नीचे के सिर्या पर कुछ प्रोजेक्शन निकले वे होता है जो कि अनमल को फिक्स करने में काम आते हैं तो यह एक डॉर्सल विए अपने को दिखाई दरी जो इंट्रल विए देपन देखें तो उसमें वो क्लियर होता है तो यह हो गया आपका जो फाइलम सब फाइलम भी है पैलमेटोजोग जिसमें केवल एक क्लास है तो अब जो नमबर अफ क्लासे हमने के दृ्मैटा में पढ़ी हैं वो हैं टोटल पांच चार तो होती है जो इसके बाद अपन फाइलम है जो नेक्स्ट टॉपिक है यह आपका क्लासिफिकेशन का टॉपिक है इसमें सारे फाइलम पूरे हो चुके हैं अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आप देख लेते हैं अपन सिलबस में और उसके बाद अपन नेक्स टॉपिक पे चर्चा करेंगे नेक्स लेक्चर में अभी तक अभी इतना ही थैंक यू